Hello friends, welcome back to the channel. आज की वीडियो है द मोस्ट अवेटेड वीडियो, जिसके लिए आप बहुत टाइम से इंतज़ार कर रहे थे। एंड I am extremely sorry कि मैं बहुत लेट अपलोड कर रही हूँ इस वाले वीडियो को, क्योंकि बहुत सारा कंटेंट मैं आपके लिए रेडी कर रही थी, इसलिए मुझे टाइम लग गया 7.2 को अपलोड करने में। आज हम पढ़ेंगे 7.2। फर्स्ट चैप्टर है स्टैटिक्स का, वो भी सॉल्व कर रही हूँ मैं, 4.2 भी सॉल्व कर रही हूँ। आप लोगों ने बोला फ्रिक्शन चैप्टर करना है, तो मैं फोर वो फ्रिक्शन चैप्टर भी कर रही थी और हमारा एडवांस का 8 चैप्टर भी चल रहा था साथ साथ, तो वो भी कर रही थी। तो इतना सारा एक साथ कर रही थी, इसी वजह से 7.2 की वीडियो आज फाइनली मैं अपलोड कर रही हूँ आपके लिए। ओके, देखिए 7.2 के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 1 टू 6 क्वेश्चन, क्योंकि इनका पैटर्न जो है वो एक जैसा है, इसीलिए इस वीडियो में 1 टू 6 ही करेंगे हम। देखो 1 टू 6 क्वेश्चन में क्या है, सब में आपको फंक्शन दिया हुआ है, आपको कंडीशन दी हुई है, आपको मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू निकालनी, minimum value, minimum value, extreme value, minimum value, minimum value, ठीक है। तो आप खुद देख सकते हो कि 1 टू 6 क्वेश्चन का पैटर्न सेम है। उसके बाद देखिए सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ, ये सब क्वेश्चंस क्या हैं, स्टेटमेंट वाले हैं, और ये वाले क्वेश्चंस आपके पास पैरेललोपाइप्ड वाले हैं। आगे ये देखो, ये parallelopiped, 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 ellipsoid, ellipsoid, तो ये वाले क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे अलग पार्ट में। ओके, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन की स्टेटमेंट क्या है, मैंने नोटबुक में भी लिखी हुई है आपके लिए। और हाँ प्लीज़ एक बात और, जो भी मैं एक्सरसाइज की पीडीएफ नहीं होती है, एग्जाम्पल्स की पीडीएफ होती है, और मैं इसीलिए प्रोवाइड करती हूँ बिकॉज उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके पास बुक नहीं है। तो अगर आपके पास बुक है देन वेल एंड गुड, मैंने नहीं कहा आपको वो पीडीएफ आप खोल के देखिए, मत खोल के देखिए। किसी ने कहा था मुझे कि आपने ये पीडीएफ प्रोवाइड कर दी, प्लीज़ प्रोवाइड द सॉल्यूशंस, हमें हमारे पास बुक तो है। तो देखिए मैंने आपके लिए नहीं प्रोवाइड की है, मैंने वो उन स्टूडेंट्स के लिए प्रोवाइड की है जिनके पास बुक नहीं है, क्योंकि मुझसे कहा था कि दीदी हमारे पास बुक नहीं है, इसलिए आप पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया कीजिए। तो कोई फोर्स नहीं है आपके ऊपर कि आपको सारी पीडीएफ्स खोल के ही देखनी है। आपके लिए जो यूज़ लगे आपको वो देखिए, और जो नहीं आपके लिए यूज़ में है तो उसे प्लीज़ मत देखिए। ओके, मैं आपके लिए ही डालती हूँ वो, वरना मुझे भी कोई शौक नहीं है ऐसे बेफालतू में बुक की फ़ोटो क्लिक करके फिर पीडीएफ बना के फिर सेव करके और फिर उसका लिंक डालना, मेरा भी टाइम वेस्ट होता है इसमें। ठीक है, देखिए find the value of X Y Z for which f x y z upon x plus two y plus four z is maximum given that x y z is equals to eight. क्या निकालना है, एक्स वाई जेड की वैल्यू निकालनी है, किसके लिए, इस फंक्शन के लिए इज मैक्सिमम. आपको मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है जिस पॉइंट पे ये फंक्शन क्या हो, मैक्सिमम हो। गिवन दैट, गिवन दैट क्या दे रखा है, X Y Z is equals to eight, यानी ये आपको क्या दे रखी है, कंडीशन दे रखी है। ठीक है, देखिए आपके पास पहली चीज़ ये दे दी X Y Z is equals to eight.
हमने इसको एक्स वाई जेड का फ़ंक्शन मान लिया और ये हमारे पास कंडीशन है फाइव कंडीशन है तो हम इसको फाइव से नोट करेंगे। Phi of x y z हमारी ये बन गई। उसके बाद हमारा काम क्या होता है? हमारा काम होता है स्टेशनरी पॉइंट्स निकालना लैग्रांजीज मेथड से, जिसका फॉर्मूला होता है curly f by curly x plus k into curly phi by curly x, दूसरा curly f by curly y plus k into curly phi by curly y, तीसरा curly f by curly z plus k into curly phi by curly z. तो ये हमारे पास होते हैं। अब इसके लिए हमें curly f by curly x भी चाहिए, curly f by curly y भी चाहिए, curly f by curly z भी चाहिए और ये पॉइंट्स भी चाहिए। तो सबसे पहले हम उन पॉइंट्स को निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ये फ़ंक्शन था, यहाँ से curly f by curly x निकाल लिया आपने। कैसे निकाला? You upon we वाले मेथड से निकाला। वी क्या है? X plus two y plus four z. तो x plus two y plus four z का स्क्वायर हो जाएगा। फिर क्या होता है? We as it is रहता है, तो ये वाली टर्म एज इट इज़ रहेगी, ये वाली टर्म एज इट इज़ रही। और उसके बाद डिफ्रेंशिएशन किसका होता है? इस वाली टर्म का विद रिस्पेक्ट टू एक्स करें तो क्या आएगा? एफ वाई जेड आएगा। ये एक्स कट किया हुआ एक्स नहीं है, एफ वाई जेड आएगा माइनस ऊपर वाली टर्म एज इट इज़ रहेगी, नीचे वाली टर्म का differentiation with respect to x करेंगे तो क्या रहेगा? वन रहेगा, ठीक है। तो क्या आ रहा आ गया आपके पास? देखो ऊपर से हम क्या कॉमन ले सकते हैं? एफ वाई जेड कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। एफ वाई जेड कॉमन लेंगे तो ये टर्म इंटू में वन माइनस इस वाली टर्म में से एफ वाई जेड तो बाहर आ गया और क्या बचेगा अंदर एक्स और नीचे एज इट इज़। उसके बाद जो कट हो रहा था हमने कट कर दिया, two y plus four z plus x minus x, तो ये तो कट हो जाएगा। तो क्या बचेगा? Two y plus four z, two y plus four z upon this, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या किया आपने, curly f by curly y निकाला। मेथड सेम ही रहेगा, v square v as it is derivative of u। अब इसमें हमने विद रिस्पेक्ट टू एक्स किया तो एफ वाई जेड आया, विद रिस्पेक्ट टू वाई करेंगे तो क्या आएगा? एफ एक्स जेड आ जाएगा, विद रिस्पेक्ट टू जेड करेंगे तो एफ एक्स वाई आ जाएगा। यहाँ पे माइनस एक्स था, यहाँ माइनस टू वाई आ जाएगा। जब नीचे वाली टर्म का डेरिवेटिव करेंगे तो क्या आएगा? यहाँ से क्या आएगा आपके पास? इस वाली टर्म का with respect to y derivative करोगे तो टू वाई, ठीक है, ओके। और इसका जब with respect to z derivative करोगे तो क्या आएगा? फोर जेड आएगा। तो आपने वो वैल्यूज पुट कर दी और देखिए जो कट हो रहा था वो कट कर दिया, मल्टीप्लाई करके जो कट हो रहा था वो कट कर दिया। तो curly f by curly x आ गया, curly f by curly y भी आ गया and curly f f by curly z भी आ गया। अब हम इसका निकाल लेते हैं, curly phi by curly x क्या आएगा? यहाँ से curly phi by curly x y z, curly phi by curly y क्या आएगा? एक्स जेड, और curly phi by curly z क्या आएगा? एक्स वाई। तो ये तीनों पॉइंट्स भी आ गए। अब हम फॉर्मूले में पुट कर दें, ये वाली value plus k into this, ये वाली value plus k into this, ये वाली value plus k into this आ गई, ठीक है। देखिए उसके बाद क्या किया, इस वाली इक्वेशन को हमने कैसे सॉल्व किया? Two y plus four z यहाँ रखा है एलसीएम यहाँ से के वाई जेड एलसीएम लोगे, इसका स्क्वायर बनेगा नीचे दोनों का तो वो स्क्वायर वहाँ चला जाएगा। ऊपर ये वाली टर्म एज it is थी, इसकी मल्टीप्लाई हो जाएगी और ये आ जाएगा, ठीक है? उसके बाद आपने क्या किया, two y plus four z को तो यहाँ रखा, बाकी सारी टर्म्स वहाँ ले गई। इसी तरह यहाँ पे कि ये वाली term x plus four z यहाँ रखी, बाकी सारी वहाँ ले गई। इस तरह से यहाँ पे एक्स प्लस टू वाई यहाँ रखा, बाकी सारी टर्म्स वहाँ ले गई। और इन इक्वेशंस को नाम दे दिया फोर फाइव सिक्स। अब प्लीज़ ऐसे मत कहना कि दीदी ये कैसे आया, कॉपी पेन लेके सॉल्व करके देखना, ये आ जाएगा, ठीक है? अब देखिए ये आ गया। अब हमें निकालनी है, हमारा काम है कि हमारे पास किसी तरह से एक्स वाई जेड की वैल्यू आ जाए, ठीक है? तो अब हम इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करते हैं। इन दोनों इक्वेशंस को देखो ध्यान से, हमारे पास ये तीनों इक्वेशंस को देखो, तीनों की राइट हैंड साइड क्या है, सेम आ रही है। तो अगर इनकी राइट हैंड साइड सेम है दोनों की, तो लेफ्ट हैंड साइड भी सेम होगी। तो मैं लिख सकती हूँ two y plus four z is equals to x plus four z, है ना? और ये भी लिख सकती हूँ x plus four z is equals to x plus two y. तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट स्टेप में, यहाँ पे आपने यही लिखा है two y plus four z is equals to x plus four z, इसको यहाँ माइनस में ले आए, two y plus four z minus four z, x को यहाँ रखा तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई टू वाई। उन दोनों फोर्थ और सेकंड इक्वेशन को रखा तो यहाँ से आपके पास एक्स की वैल्यू क्या आ गई फोर जेड। यहाँ से एक्स की वैल्यू टू वाई आ गई, यहाँ से एक्स की वैल्यू क्या आ गई फोर जेड आ गई। तो मैं कह सकती हूँ कि x equal to two y equals to four z. यहाँ से वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ से एक्स वाई की वैल्यू क्या आ जाएगी एक्स बाई टू और जेड की वैल्यू क्या आ जाएगी एक्स बाई फोर। तो एक्स की वैल्यू भी आ गई, वाई की वैल्यू भी आ गई, जेड की वैल्यू भी आ गई। एक्स वाई जेड की वैल्यूज को यहाँ पे पुट कर दो फर्स्ट इक्वेशन में। क्या थी first equation, x y z is equals to eight, तो यहाँ पे पुट कर दो x y z is equals to eight, x cube is equals to sixty four, x equal to four, x की वैल्यू क्या आ गई फोर। अब एक्स की वैल्यू फोर इन दोनों इक्वेशन में पुट करोगे तो एक्स की वैल्यू तो फोर है, वाई की वैल्यू क्या है एक्स बाई टू यानी कि फोर बाई टू टू, और जेड की वैल्यू फोर बाई फोर यानी कि वन। तो एक्स की वैल्यू टू, वाई की वैल्यू वन, वाई की वैल्यू भी टू और जेड की वैल्यू वन। तो इस फंक्शन की वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, जब होगी जब एक्स फोर होगा, वाई टू होगा और जेड वन होगा, ठीक है। अब देखिए next second question, find minimum value of the function this subject to the condition this. क्या कंडीशन ये है, फंक्शन ये है, ये आपने फंक्शन एक्स वाई जेड ये फाइव फंक्शन एक्स फाइव है, एक्स वाई जेड ये स्टेशनरी पॉइंट्स निकालेंगे, उसके लिए curly f by curly x, ये टर्म्स चाहिए हमें, हमने निकाल दी। इसका derivative with respect to x two x, two y two z, इसका ए बी सी, इसमें पुट किया two x plus k a, two y plus k b, आगे करोगे two z plus k c, x की वैल्यू वाई की वैल्यू जेड की वैल्यू आ गई इन द टर्म्स ऑफ के। तीनों की वैल्यू किसमें आई है, इन टर्म्स ऑफ के।
तो देखिए, आगे देखिए। जस्ट अ मिनट हाँ अब देखो, अब विजिबल हो रहा है। जेड की वैल्यू भी आ गई यहाँ से। अब एक्स वाई जेड की वैल्यू को फ़र्स्ट इक्वेशन में पुट कर देंगे। इक्वेशन क्या थी हमारे पास? इक्वेशन थी A x plus B y plus C z equals to P तो A x B y C z equals to P ये एक्स की वैल्यू वाई की वैल्यू जेड की वैल्यू मल्टीप्लाई कर दी अंदर ए की minus k a square by two minus k b square by two minus k c square by two equals to P minus k by two तीनों में कॉमन है, बाहर आ गया, अंदर क्या बचा? A square plus b square plus c square ये बचेगा। यहाँ से के की वैल्यू निकाल दी। के की वैल्यू आ गई। अब एक्स में भी के था वाई में भी के था जेड में भी के था तो एक्स वाई जेड तीनों की वैल्यूज़ में के की वैल्यू को पुट कर दोगे। एक माइनस ऑलरेडी था, एक माइनस के की वैल्यू में आ गया तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। और टू से टू सब में कट जाएगा तो एक्स वाई और जेड की ये वैल्यूज आएँगी। यहाँ तक स्टेप कर दिया। अब ये जो हम स्टेप कर रहे हैं ना, ये जो सेकेंड क्वेश्चन है, यही आपका पैटर्न रहेगा हर एक क्वेश्चन में। ठीक है, अगर जितने भी क्वेश्चंस करेंगे आप देखना, आपकी यही पैटर्न रहेगा। सबसे पहले तो कंडीशन लिखो क्या है, फ़ंक्शन लिखो क्या है, curly f by curly x, curly f by curly y, z ये निकालो, स्टेशनरी पॉइंट्स की वैल्यू निकाल दो, के की वैल्यू आ जाती है तो एक्स वाई जेड में पुट कर दो, एक्स वाई जेड की वैल्यू आ गई। अब हम लेट करके चलते हैं कि जो हमारा जेड है वो किसका फ़ंक्शन है, सिर्फ और सिर्फ एक्स वाई का है, जेड का नहीं है। और हमने देखा कि हमारा जो फ़ंक्शन था वो एक्स वाई जेड में था और कंडीशन भी हमारी एक्स वाई जेड में थी, तो दोनों ही चीज़ें किस में बन जाएँगी, सिर्फ और सिर्फ एक्स वाई में। तो जेड हमारा फ़ंक्शन एक्स और वाई का है, सिर्फ जेड का नहीं है। तो अब हम फ़र्स्ट इक्वेशन को, यानी कि फ़ंक्शन था जो और जो हमारी कंडीशन थी, दोनों को ही with respect to x and with respect to y क्या करेंगे, पार्शली डिफ्रेंशिएट करेंगे। ठीक है, देखिए कैसे करेंगे। फ़ंक्शन ये क्या थी फ़र्स्ट इक्वेशन हमारी, ये थी ना, A x plus B y plus c z equals to P. इसका विद रिस्पेक्ट टू एक्स हम डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, ए, ठीक है, प्लस यहाँ पे क्या है टर्म, बी वाई, वाई का with respect to x zero हो जाएगा, प्लस क्या है आपके पास सी जेड, तो सी और जेड का with respect to x curly z by curly x. इसी तरह से वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ए सॉरी जीरो आएगा यहाँ पे, एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो इसका देखो जीरो, इसका करेंगे यहाँ पे क्या आएगा बी, और यहाँ पे करेंगे तो सी curly z by curly y आ गया, curly z by curly x की वैल्यू आ गई, curly z by curly y की वैल्यू आ गई। इसी तरह से जो कंडीशन थी ये जो फ़ंक्शन था इसको भी ऐसी करोगे डिफ्रेंशिएशन, इसका करोगे तो टू एक्स, इसका जीरो, इसका टू जेड curly z by curly x, इसी तरह से वाई के रिस्पेक्ट में करोगे, नहीं सॉरी इसका डबल डेरिवेशन किया हुआ है, वाई के रिस्पेक्ट में आगे किया हुआ है, तो यहाँ से आपके पास ही वैल्यू आ जाएगी, इसका दोबारा से डिफ्रेंशिएशन कर दिया। ठीक है, इसी तरह से क्या किया आपने, curly five by curly f by curly y निकाल दिया, उसका डबल डिफ्रेंशिएशन कर दिया। क्यों कर रहे हैं हम ये curly curly square f by curly x square, curly square f by curly y square, और ये टर्म्स क्यों निकाल रहे हैं यहाँ तो, तो ए बी सी की वैल्यूज को चेक करने के लिए। याद है ना आपको हम क्या करते हैं, एक ए को ये लेट करते हैं, बी को ये लेट करते हैं, सी को ये लेट करते हैं। फिर हमें देखना होता है कि ए बड़ा है ज़ीरो से या नहीं है, फिर हम देखते हैं कि बड़ा है तो सी बड़ा या नहीं है, तो इसलिए हम ये वाली वैल्यूज़ निकाल रहे हैं। Curly square f by curly y square निकाल दिया, ये भी निकाल दिया। अब आपने देखा कि ए क्या है, बड़ा है, और सी भी क्या है, बड़ा है। तो सॉरी सी तो बाद में, सी नहीं देखते हम, A C minus B square देखते हैं। A C minus B square निकाला, वो देखा, वो भी क्या आ रहा है, देखो फोर जीरो से बड़ा है, सी का स्क्वायर नेगेटिव क्वांटिटी होगी तो भी पॉजिटिव बन जाएगी, पावर फोर पॉजिटिव बन जाएगी, इसका स्क्वायर पॉजिटिव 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 सारा पॉजिटिव, तो ये सारा के सारा क्या है, जीरो से बड़ा, ये भी बड़ा जीरो से भी बड़ा, तो ये फंक्शन क्या हो गया, मिनिमम हो गया। किस पॉइंट पे मिनिमम हो गया, एक्स वाई जेड की इन पॉइंट्स पे, इन पॉइंट्स पे मिनिमम हो गया। तो फंक्शन में एक्स वाई जेड की वैल्यू को पुट करना मत भूलना। फंक्शन क्या था, x square plus y square plus z square, तो एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू, जेड की वैल्यू, तीनों को पुट करोगे आप तो आपके पास देखो ये देखो एक्स की वैल्यू ये थी, वाई की वैल्यू ये थी, जेड की वैल्यू ये थी। एक्स का स्क्वायर, वाई का स्क्वायर, जेड का स्क्वायर जब करोगे नीचे वाली टर्म का भी क्या बन जाएगा, स्क्वायर बन जाएगा। और यहाँ से A square P square, B square P square, C square P square ये बनेगा। तो सब में से पी स्क्वायर थ्रू आउट कॉमन आ जाएगा और अंदर क्या बचेगा, A square plus B square plus C square. नीचे दो टाइम्स है तो एक टाइम्स कट जाएगा, तो क्या बचेगा, पी स्क्वायर अपॉन में A square plus B square plus C square. Hence this is your required answer. ठीक है, एक ही क्वेश्चन मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझा रही हूँ ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आए, तो प्लीज़ ध्यान से करना। अभी देखिए थर्ड क्वेश्चन में भी बिल्कुल सेम स्टेप फॉलो होंगे, वन टू सिक्स क्वेश्चन, क्योंकि अब तक मैंने सिक्स ही किए हैं, यहाँ तक तो बिल्कुल आपके पास जो प्रोसेस है यही सेम रहेगा। ध्यान से देखना, बस कैलकुलेशन सब में अलग होगी। Find the minimum value of function x square plus y square plus z square. Function same ही है, subject to the condition, condition अलग दे दी यहाँ पे, x plus y plus z is equals to three दे दी, कोई बात नहीं। Function, condition, stationary points, x की वैल्यू, वाई की वैल्यू, जेड की वैल्यू इन टर्म्स ऑफ के आ गई। फिर हम कंडीशन का यूज़ करेंगे। कंडीशन में क्या करेंगे, वैल्यू एक्स वाई जेड की पुट कर देंगे तो के की वैल्यू आ गई। के की वैल्यू को उठा के एक्स वाई जेड में पुट कर देंगे तो एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू, जेड की वैल्यू आ गई। फिर क्या मानेंगे कि जेड फंक्शन है सिर्फ और सिर्फ एक्स एंड वाई का, तो अब फंक्शन का भी derivation with respect to x and y कर देंगे और कंडीशन का भी derivation with respect to x and y कर देंगे। देखिए इसका करेंगे तो क्या आएगा, वन, इसका जीरो, curly z by curly x, तो curly z by curly x की वैल्यू माइनस वन, इसका विद रिस्पेक्ट टू वाई करेंगे तो क्या आएगा, zero plus one plus curly z by curly y is equals to zero, तो curly z by curly y की वैल्यू माइनस वन आ गई। ये तो था किसकी बात, कंडीशन की बात। अब फंक्शन के देख लेते हैं, फंक्शन ही है ना, इसका करेंगे तो क्या आएगा, टू एक्स, देखो ये लिखा हुआ टू एक्स, वाई का जीरो टू जेड, curly z by curly x. इसी तरह से वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो क्या आएगा, टू वाई और two z curly z by curly y. तो curly z by curly x की वैल्यू यहाँ से पुट कर सकती हूँ minus one, curly z by curly y की वैल्यू को पुट कर सकती हूँ माइनस वन। ये डबल डेरिवेटिव निकालने हुए हैं, ए और बी की वैल्यूज निकालने होते हैं ना, इसलिए डबल डेरिवेटिव निकालने में कंफ्यूज मत होना। तो ये निकल गया, ये निकल गया, ये निकल गया। उसके बाद देखो ए की वैल्यू क्या आई, ए की वैल्यू क्या होती है, curly square f upon curly x square क्या है, फोर, जीरो से बड़ा, ठीक है। सी की वैल्यू क्या है, फोर, जीरो से बड़ा। A c minus b square देखा तो क्या है, ट्वेल्व, जीरो से बड़ा। तो दोनों ही वैल्यू जीरो से बड़ी हैं, तो पॉइंट क्या होगा, मिनिमम होगा किस पे, एक्स वाई जेड की वैल्यूज क्या थी, A A A. Point, the function will be is minimum at A A A. Function में वैल्यूज को पुट कर दो, एक्स की वैल्यू क्या है ए, वाई की भी क्या है ए और जेड की भी क्या है ए, तो a square plus a square plus a square is equals to three a square, three a square is your answer. ठीक है, तो ये था थर्ड क्वेश्चन। अब हम देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन। देखिए फोर्थ क्वेश्चन, न्यू नोटबुक को देखिए कुछ याद आ गया। हम जब छोटे होते थे कैसे करते थे ना, फर्स्ट पेज छोड़ते थे, भगवान जी का पेज है ये ऐसे, और इस वाले पेज को हम हमेशा अच्छा मानते थे, इस पर राइटिंग अच्छी आती है और इस पर नहीं आती। पता नहीं आप लोग मानते थे या नहीं मानते थे, बट मैं मानती थी और मैं अब भी मानती हूँ कि इस वाले पेज पे राइटिंग अच्छी आती है। ठीक है, देखिए fourth question, find the extreme values of function x square plus y square plus z square subject to the condition this. Okay, function ये है, कंडीशन ये है, स्टेशनरी पॉइंट्स निकालेंगे। Curly f by curly x की वैल्यू टू एक्स, वाई की टू वाई, जेड की टू जेड प्लस के के के, curly phi by curly x निकालेंगे, यहाँ से क्या आएगा y plus z, y plus z, curly phi by curly y निकालेंगे तो क्या आएगा x plus z, curly phi by curly z निकालेंगे तो क्या आएगा वाई प्लस एक्स। तो ये आगे values k y plus k z, k x plus k z, k y plus k x. तो ये तीन कंडीशन, तीन इक्वेशंस आ गई। अब हम इन तीनों को किससे सॉल्व करेंगे, मैट्रिक्स मेथड से। हम जो ट्वेल्थ में पढ़ते थे उस वाले मेथड से हम इनको सॉल्व करेंगे। तो एक्स वाई जेड के हम कॉफिशिएंट्स को लिख लेते हैं यहाँ पे, टू के के, टू के के, टू, टू के के, टू के के और टू के के, ये कॉफिशिएंट्स थे आपके। हम इसको मैट्रिक्स मेथड कैसे बनाते थे, देखिए टू के के, के टू के और के के टू। यहाँ पे हमने क्या लिखते थे, एक्स वाई जेड ऐसे लिखते थे ना। देखो ये क्या कर रखा है, कंफ्यूज मैं भी हो गई। देखिए एक्स का कोफिशिएंट टू, वाई का के, जेड का के, तो एक्स वाई जेड की वैल्यू, अब यहाँ पे एक्स का कोफिशिएंट क्या है के, तो के, वाई का टू और जेड का के। यहाँ पे एक्स के साथ क्या है के, तो के आगे, वाई के साथ के और जेड के साथ टू, तो ये इस तरह से लिख रखा है। ओके, साथ में हम एक्स वाई जेड लिखते थे और इज इक्वल्स टू में इसकी वैल्यू बी की वैल्यू यहाँ पे, यहाँ पे तीनों की क्या है जीरो। तो इसको हमने मान लिया ए, पूरी को ए, इस पूरे को एक्स और इक्वल्स टू जीरो। अब हमें पता है कि नॉन जीरो सोल्यूशन होने के लिए एक, जो ए का डिटर्मिनेंट है इसका non not equals to zero, वो इक्वल्स टू जीरो होता है।
तो टू के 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 टू के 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 टू इसका डिटर्मिनेंट इक्वल्स टू ज़ीरो यहाँ पे हमने ऑपरेशन अप्लाई किया आर वन पे R one minus R two तो आर वन पे R one minus R two करेंगे तो क्या आएगा? Two minus k k minus two k minus k ये वाली एज इट इज़ रहेंगे बिल्कुल। फिर हमने ऑपरेशन अप्लाई किया आर टू पे R two minus R three तो क्या बन जाएगा? K minus k two minus k and k minus two ठीक है? फिर यहाँ से भी टू माइनस के कॉमन ले लिया और यहाँ से भी टू माइनस कॉमन ले लिया तो अंदर ये टर्म्स बच गई। उसके बाद हमने डिटर्मिनेशन वाले मेथड से इसको खोल दिया और बाहर क्या बन जाएगा? टू माइनस के का होल स्क्वायर बन जाएगा। ठीक है, और अंदर डिटर्मिनेशन वाले मेथड से करोगे तो ये बन जाएगा और साथ में बनेगा ये। तो टू माइनस के इक्वल्स टू का स्क्वायर इक्वल्स टू ज़ीरो करेंगे तो इसका मतलब क्या है कि two minus k equals to zero और इसका मतलब क्या है कि के की वैल्यू क्या है टू। और यहाँ से करेंगे तो two plus two k equals to zero है, इसका मतलब क्या है कि के की वैल्यू क्या है माइनस वन। अब देखिए अगर के की वैल्यू क्या हो जाती है, टू हो जाती है, तो इस इक्वेशन को ज़रा ध्यान से देखिए। अगर इस इक्वेशन में के की वैल्यू टू बन जाए टू, तो two x plus two y plus two z, two x plus two y plus two z, two x plus two y plus two z, तो ये तीनों ही कंडीशन, तीनों इक्वेशन सेम बन गई और ऐसे तो पॉसिबल नहीं है, ये पॉइंट्स तो अलग अलग है, फिर तो ये फंक ये हमारा क्वेश्चन यहीं पे ख़त्म हो जाएगा, बट ऐसा पॉसिबल नहीं है। इसी वजह से ये वाली वैल्यू को हम नेग्लेक्ट कर देंगे और के की वैल्यू को क्या लेंगे माइनस वन, तो उसमें के की वैल्यू को माइनस वन पुट करेंगे तो हमारे पास ये आ जाएंगे इक्वेशंस। इक्वेशंस आने के बाद इनको हम आपको सॉल्व करना है। मैं ये नहीं कह रही कि आपको ऐसे कैसे करो, जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगता है आप उसे सॉल्व कर सकते हो। मैंने ऐसे किए, आप चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो। अब इसको मैंने क्या किया, एट को सेवन में से सब्ट्रैक्ट कर दिया इस वाले इक्वेशन को, तो यहाँ से मुझे क्या मिला, x equal x equals to y. फिर मैंने एट इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करके उसको सेवन में ऐड किया तो यहाँ से मुझे मिला वाई इक्वल्स टू जेड। अब देखिए यहाँ से एक्स इक्वल टू वाई, यहाँ से वाई इक्वल्स टू जेड, तो इसका मतलब x equal to y equal to z है, तीनों ही पॉइंट्स इक्वल हैं। तो इस इक्वल हम यहाँ पे पुट करते हैं एक्स वाई जेड की वैल्यू को फर्स्ट इक्वेशन में पुट करते थे ना, ये तो हमने क्या किया, एक्स वाई जेड की वैल्यू को निकालने के लिए सॉल्व किया। अब हमारा ये पहले जैसा क्वेश्चन बन गया, एक्स वाई जेड की वैल्यू इक्वेशन में पुट कर दी फर्स्ट इक्वेशन में, तो x square plus y square plus z square था, तो क्या बन गया x square plus x square plus x square और इज इक्वल्स टू यहाँ पे थ्री ए स्क्वायर था वहाँ पे, तो three x square is equals to three a square, इसका मतलब x square is equals to a square, इसका मतलब क्या है कि एक्स की वैल्यू प्लस माइनस ए की इक्वल है, एक्स वाई जेड तीनों इक्वल थे, इसका मतलब एक्स वाई जेड किसके इक्वल आ गई, प्लस माइनस ए के इक्वल आ गई, ठीक है। अब देखिए फंक्शन ये था, अब एक्स वाई जेड की जगह तीनों की जगह मैं ए ए ए पुट करती हूँ तो क्या बनता है, a square plus a square plus a square यानी कि थ्री ए स्क्वायर। और अगर माइनस ए पुट करती हूँ, क्योंकि प्लस माइनस ए आई है ना हमारे वैल्यू, तो अगर माइनस ए पुट करती हूँ तो भी ये बनता है, ठीक है। अब हमारा काम क्या होता था कि हम जेड को फंक्शन मानते थे एक्स और वाई का और इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। फंक्शन को भी हमने with respect to x differentiate कर दिया तो यहाँ से कर ली जेड बाई कर लिया, एक्स की वैल्यू आ गई।
ठीक है, और curly z by curly y की वैल्यू आ गई इस तरह से फ़ंक्शन को किया तो ये वाली वैल्यूज आ गई। फिर हम ए को देखते हैं बी को देखते हैं सी को देखते हैं। ए की वैल्यू ये होती है बी की ये होती है सी की होती है। ए को देखा फोर है बी को देखा टू है सी को देखा फोर है। A C minus B square करेंगे तो सिक्सटीन माइनस फोर ट्वेल्व आएगा, यानी कि बड़ा है ज़ीरो से। ए बी क्या है, बड़ा है ज़ीरो से। दोनों ही बड़े हैं ज़ीरो से तो फ़ंक्शन कैसा है मिनिमम किस वैल्यू पे मिनिमम है, हम यहाँ ऑलरेडी निकाल चुके हैं थ्री ए स्क्वायर पे। ठीक है तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर नेक्स्ट देखते हैं फिफ्थ क्वेश्चन फिफ्थ और सिक्स क्वेश्चन बिल्कुल ही सेम है। देखिए फ़ंक्शन ये है कंडीशन ये है स्टेशनरी पॉइंट्स निकालेंगे। एक्स की वैल्यू वाई की वैल्यू जेड की वैल्यू से किसमें आ गई? इन द टर्म्स ऑफ़ के आ गई। ठीक है, फिर हम क्या करते हैं फ़र्स्ट इक्वेशन में यानी कि कंडीशन में एक्स वाई जेड की वैल्यू को पुट कर देते हैं तो यहाँ से के की वैल्यू रूट के की वैल्यू ये आ गई। एक्स वाई जेड तीनों की वैल्यूज़ में रूट की की वैल्यू को पुट कर दिया तो एक्स की वैल्यू ये वाई की वैल्यू ये जेड की वैल्यू ये आ गई। अब जब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे ना तो बार बार एक्स वाई जेड की वैल्यूज़ को ये पुट करना पड़ेगा। तो हो सकता है कि कहीं मैंने डायरेक्ट ही रिज़ल्ट लिख दिया हो और वैल्यूज़ ना पुट करके दिखाई हो तो वहाँ पे कंफ्यूज मत होना क्योंकि कैलकुलेशन इसकी थोड़ी सी लेंदी हो रही थी, इसलिए मैंने जल्दी जल्दी में हो सकता है कि वैल्यूज़ ना पुट करी हो। सीधा ही कट करके दिखा दिया हो मतलब ठीक है? देखो, अब फ़र्स्ट इक्वेशन को with respect to x and y differentiate करेंगे जेड को हमने फ़ंक्शन मान लिया एक्स एंड वाई का तो curly z by curly x की वैल्यू ये आ गई curly z by curly y की वैल्यू ये आ गई। ये क्या था आपका? ये कंडीशन थी। ये फ़ंक्शन था, यहाँ से curly f by curly x की curly f by curly y की वैल्यूज़ आ गई। With respect to x and y differentiate करोगे इसका तो वन इसका curly z by curly x इसका करोगे विद रिस्पेक्ट टू वाई तो इसका वन और इसका curly z by curly y. यहाँ पे curly z by curly x की वैल्यू ये पुट कर दी, curly z by curly y की वैल्यू ये पुट कर दी, फिर हमने निकाला ए। ए क्या होता है, curly square f upon curly x square तो इसका डिफ्रेंशिएशन करना है दोबारा से, इसका तो ज़ीरो बन गया, माइनस ए बाई सी को हमने बाहर लिख दिया कॉन्स्टेंट एज अ कॉन्स्टेंट, क्या बचा अंदर z square by a square x square. तो एक बार वन बाई एक्स स्क्वायर को एक्स यू और वी से करेंगे, इसको एज इट इज़ रखा, जेड स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू जेड curly z by curly x, z square को एज इट इज़ रखा, वन बाई एक्स स्क्वायर कर कर दिया, ठीक है, फिर curly z by curly x आ गया, फिर से उसकी वैल्यू को पुट कर दिया, तो पुट कर दिया, सॉल्व करने के बाद ये आ जाएगा आपके पास। खुद से सॉल्व करके देखना कुछ मुश्किल नहीं है। उसके बाद देखो अब ए है यहाँ पे, जेड है, जेड की वैल्यू फिर से आपको क्या पुट करनी पड़ेगी, ये पुट करनी पड़ेगी, ये बाय मिस्टेक मैंने सी लिख दिया, जेड है, जस्ट मिनट, ये जेड की वैल्यू है, ठीक है। अब देखिए अब यहाँ पे जेड की वैल्यू पुट करनी है और किसकी वैल्यू पुट करनी है, एक्स की वैल्यू। तो देखो जेड का क्या है, स्क्वायर, यहाँ पे देखिए जेड का स्क्वायर है, एक्स का क्यूब है, जेड की वैल्यू ये है और एक्स की वैल्यू ये है, इन दोनों में सिर्फ इसका ही फ़र्क है, ये दोनों सेम है। तो जब इसका स्क्वायर करोगे और इसका क्यूब करोगे तो दो ऊपर वैल्यूज है, एक, एक नीचे है, तो एक नीचे बचेगी, ऊपर से तो कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। तो देखो वो यहाँ पे किया हुआ है। तो ये कैंसिल हो जाएगी सी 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 कैंसिल हो जाएगा ए सी ए कैंसिल हो जाएगा, आपके पास ये बचेगा। ए की वैल्यू क्या आ रही है? ग्रेटर देन ज़ीरो आ रही है। कैसे आ रही है देख लो। ए की वैल्यू क्या है? One by two one by two ये सब क्या है? ज़ीरो से बड़ी। ये भी क्या है? ज़ीरो से बड़ी और ये भी क्या है? ज़ीरो से बड़ी। तो ये पूरी वैल्यू ज़ीरो से क्या है? बड़ी। ठीक है? फिर क्या निकाला आपने? सी निकाला। इसी तरह से सी को निकालोगे डिफ्रेंशिएशन करोगे जब इसका देखो यहाँ से, इसका ज़ीरो बन जाएगा बी बाई सी को बाहर रखोगे जेड स्क्वायर को एज it रखोगे एक बार वन बाई वाई स्क्वायर का करोगे एक बार वन बाई वाई स्क्वायर को एज it रखोगे जेड स्क्वायर का करोगे क्या आएगा? टू जेड कर ली जेड बाई कर ली वाई कर ली जेड बाई कर ली वाई की वैल्यू को पुट कर दोगे तो फिर सी की वैल्यू भी इस तरह से आ जाएगी आपके पास और इसी तरह से बी की वैल्यू आ जाएगी। बी की वैल्यू आ गई सी की वैल्यू आ गई ए की वैल्यू क्या है बड़ी A C minus B square देखा। A C minus B square में देखिए आप, जब आप इसको सॉल्व करोगे ना A C minus B square तो अंदर मल्टीप्लाई कर दिए। मल्टीप्लाई करने के बाद एलसीएम ले लिया और एलसीएम लेने के बाद जो फाइनल रिजल्ट है वो आएगा ये। फोर भी क्या है ज़ीरो से बड़ा, इसका स्क्वायर ज़ीरो से बड़ा, ये भी वन बाई टू, ये वन बाई टू, ये वन बाई टू, ये बड़ा तो ये पूरी वैल्यू क्या बन गई ज़ीरो से बड़ी। तो ये भी ज़ीरो से बड़ा, ये भी ज़ीरो से बड़ा तो फ़ंक्शन क्या होगा मिनिमम होगा किस पे, एक्स वाई जेड पे। फ़ंक्शन के अंदर एक्स वाई जेड की वैल्यू को पुट कर दो। फ़ंक्शन क्या था, x plus y plus z, तो x plus y plus z, तो यहाँ से root a plus root b plus root c बन गया और अंदर एक था ही, तो root a plus root b plus root c का क्या बन गया, होल स्क्वायर बन गया। ठीक है, अब सिक्स क्वेश्चन डिटो इसके कॉपी है। देखो कंडीशन फ़ंक्शन, यहाँ से स्टेशनरी पॉइंट्स निकालोगे, एक्स वाई जेड के की टर्म्स में आ गए, आने के बाद एक्स वाई जेड की देखो उसी तरह से वैल्यू आएगी, उसमें भी ऐसी आई थी ना, सेम उसी तरह से आ रही है, उसमें बस फ़र्क इतना है कि वहाँ पे रूट था, यहाँ पे थ्री बाई टू है। फिर वैल्यू पुट करोगे, फिर curly five F by curly x निकालोगे, curly f by curly y निकालोगे, स्क्वायर करोगे। अब देखो मैंने आपके लिए क्वेश्चन नहीं छोड़ा क्योंकि मुझे पता था कि थोड़ा सा लेंदी आपसे नहीं होगा, तो अब इतना तो मैं आपसे एक्सपेक्ट कर सकती हूँ कि मैं आपको बता देती हूँ, आप सॉल्व खुद कर लेना। ठीक है, देखो फिर ए लेट कर लिया, बी लेट कर लिया, सी लेट कर लिया, सॉल्व करना है, अंदर वैल्यूज़ को पुट करना है बार बार, और सब सॉल्व करके देखोगे ना तो A C minus B square क्या आ रहा है, ज़ीरो से बड़ा आ रहा है, ए भी क्या आ रहा है, ज़ीरो से बड़ा आ रहा है, तो फंक्शन के अंदर एक्स वाई जेड को वैल्यू को पुट कर दिया, तो x plus y plus z, a की पावर थ्री बाई टू, बी की power three by two, c की पावर थ्री बाई टू, साथ में ये, तो पूरे का क्या बन गया, होल स्क्वायर। तो फंक्शन क्या है, मिनिमम है इस वाली वैल्यू पे। ठीक है, खुद से करके देखना भाई, मैंने आपको बता दिया कि सिर्फ सॉल्व करना है। ठीक है, मैंने सॉल्व कर भी दिया है, आपको सिर्फ देखना है अब। तो ये थी सेवन पॉइंट टू के one two six question, one two six की है ना हमने, हाँ सिक्स की है। नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे बाकी के क्वेश्चन जितने भी हो पाएँगे, जल्दी से अपलोड करने की कोशिश करूँगी। मैं कल वीडियो नहीं अपलोड कर पाऊँगी क्योंकि कल मेरा है प्रैक्टिकल। ठीक है, so see you guys in the next video, till then bye bye, take care, keep watching, keep sharing.